नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके चैनल ssc exam warrior में। दोस्तों SSC GD constable का जिन एस्पिरेंट्स का एग्जाम अटेम्प्ट हो चुका है उस पर बात करेंगे कि सेफ स्कोर आप लोगों का कितना है, जहां पर आप लोग फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। और सेकेंडली जो है, जो कैंडिडेट्स अभी आप लोग का एग्जाम कर, जिनका कंडक्ट हो चुका है और अभी देखिए आप लोग की जो प्रिपरेशन है वो आप प्रिपरेशन कर रहे होंगे दो से तीन मंथ से, तो अपनी प्रिपरेशन मत छोड़िए। और आप लोगों को अगर वर्दी के दीवाने हैं, आप लोगों को वर्दी चाहिए तो कहीं ना कहीं जो आप लोग की दो जो वैकेंसी हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। एक तो यूपी पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी जो है निकल रही है और ऊपर से दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी है। ये दो वैकेंसीज़ की तैयारी भी आप लोग लगातार शुरू कर दीजिए। अभी देखिए आप लोग प्रिपेयर हैं, आप लोग अभी एग्जाम दिए हैं, प्रिपरेशन आप लोगों की चल रही है, तो कंटिन्यू आप लोग दो से तीन मंथ और प्रिपरेशन कर लीजिए। इतने में आप लोगों का दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हो लेगा। और कहीं ना कहीं जो है इसके लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, SSC GD से ज़्यादा मेहनत जो है दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के अंदर होती है, तो कहीं ना कहीं जो है आप लोग ये वैकेंसी भी अचीव कर सकते हैं। अब देखिए एक और वैकेंसी है जो एस्पिरेंट्स मैथ और रीजनिंग से डरते हैं, जिनको मैथ और रीजनिंग जो है यहाँ पर अटैम्प्ट नहीं हो पाता है, तो उनके लिए एक अच्छी वैकेंसी है एसएससी एमटीएस की। यहाँ पर देखिए मैथ और रीजनिंग जो सब्जेक्ट है इसको क्वालिफाई कर दिया गया है। अब सिलेक्शन जो होगा वो आप लोग का सिर्फ जीके और इंग्लिश के बेसिस पर सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पर अगर आप लोग की जीके इंग्लिश स्ट्रॉन्ग है तो आप लोग एसएससी एमटीएस की तैयारी कर सकते हैं। एसएससी एमटीएस के भी फॉर्म आप लोग निकल चुके हैं, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है। और इस बार जो है पैटर्न भी चेंज किया गया है, सिर्फ और सिर्फ जीके और इंग्लिश बेसिस पर जो है सिलेक्शन होने वाला है। तो कहीं ना कहीं आप लोग की इंग्लिश स्ट्रॉन्ग है तो जीके आप अपनी स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं, तो कहीं ना कहीं आप लोग सिलेक्शन ले पाएंगे एसएससी एमटीएस के थ्रू भी। अब बात करते हैं सेफ स्कोर की। तो मैं अपने अपनी हर वीडियो में आप लोगों को बताते आ रहा था कि आप लोग का सेफ स्कोर किस तरीके से रह सकता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप लोग के चार पोर्शन थे। एक आप लोग का हिंदी का पोर्शन था, एक आप लोग का जीके का पोर्शन था, एक आप लोग का मैथ का पोर्शन था और रीजनिंग का पोर्शन था। कहीं ना कहीं आप लोग का इसके अंदर साठ मिनट का टाइम था। पहले जो है टाइमिंग नब्बे मिनट का होता था, इस बार साठ मिनट का टाइमिंग था। तो एस्पिरेंट्स के पास टाइमिंग की कमी थी और क्वेश्चंस जो हैं अस्सी क्वेश्चंस थे। पहले जो है सौ क्वेश्चंस आते थे, इस बार जो है अस्सी क्वेश्चंस थे। और अगर आप लोग अटैम्प्ट रेट की बात भी करें, यहाँ पर अगर आप लोग अपना टाइमिंग मैनेज भी करें तो कहीं ना कहीं जो आप लोग का जो अटेम्प्टिंग रेट रहेगा वो आप लोग का बावन से तिरपन क्वेश्चन अगर आप लोग सही भी कर देते हैं पेपर के अंदर, जिस तरीके से पेपर का लेवल था, अगर बावन से तिरपन क्वेश्चन बिल्कुल एक्यूरेट हैं आप लोग के, आप लोगों ने साठ क्वेश्चन अगर किए हैं और बावन से तिरपन आप लोग एक्यूरेट है, तो आप लोगों का सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा, आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। कहीं ना कहीं अगर आप लोगों ने साठ से प्लस क्वेश्चन किए हैं तो आप लोगों को यहाँ पर जो है करेक्ट क्वेश्चन के रेशो को भी एडजस्ट करना पड़ेगा। अगर आप लोगों के बावन से तिरपन क्वेश्चन बिल्कुल एक्यूरेट हैं और आप लोगों ने ज़्यादा अटैम्प्ट नहीं किए हैं, नेगेटिव मार्किंग ज़्यादा आप लोगों की बिल्कुल भी नहीं है, तो आप लोग का सिलेक्शन कोई नहीं रुकता, आप लोग का सिलेक्शन हो जाएगा। आप लोग किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, कहीं से बिलोंग करते हो, क्योंकि कट ऑफ जो है वो मैक्सिमम कट ऑफ जो है आप लोग की एक सौ बीस तक जो है मैक्सिमम कट ऑफ जाएगी। जो भी आप लोग के फाइनल कट ऑफ की बात कर रहा हूँ, फिजिकल के लिए आप लोग की जो कट ऑफ रहेगी ये सौ से एक सौ पाँच के बीच में ही सिमट कर रह जाएगी, यहाँ तक ही कट ऑफ बनने को मिलेगी, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी फिजिकल के लिए। और फाइनल सिलेक्शन तक जो है एक सौ बीस तक ही कट ऑफ जाएगी। नेगेटिव मार्किंग है पेपर का जो लेवल था मॉडरेट टू इजी लेवल का पेपर था, ज़्यादा इजी लेवल का भी पेपर नहीं आया था, ना हार्ड लेवल का पेपर बोल सकते हैं। सभी एनालिसिस को देखते हुए हार्ड नहीं आया था पेपर, मॉडरेट लेवल का जो है पेपर आया था। जहाँ पर ज़्यादा मॉडरेट था वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन का भी फ़ायदा स्टूडेंट्स को मिलेगा। तो ये आप लोग की सेफ स्कोर था SSC GD constable के लिए। बाकी मैंने आप लोगों को तीन वैकेंसीज़ के लिए ज़रूर बताया है, उन पर ध्यान दीजिएगा। Delhi police constable, SSC MTS के लिए और यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए। तो इन तीन वैकेंसीज़ की तैयारी आप लोग कंटिन्यू कर सकते हैं। आप लोगों ने अगर SSC GD का एग्जाम अभी हो चुका है। और बाकी देखिए सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के भी फॉर्म निकल रहे हैं, उनके एग्जाम भी आप लोग के जो कंडक्ट होने वाले हैं वो नेक्स्ट मंथ आप लोग के एग्जाम कंडक्ट होने वाले हैं। पंद्रह फरवरी से एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएंगे सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के। सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की बात करें तो इनके भी एग्जाम जो है आप लोग के मार्च में है, ग्यारह मार्च से इनके एग्जाम है। दो हज़ार उन्नीस की जो वैकेंसीज के अप्लाई किए हुए हैं, आप लोग इसकी भी प्रिपरेशन कर लीजिएगा जिन्होंने फॉर्म भर रखा है। बाकी सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की जो लास्ट डेट है इकतीस तारीख है, उससे पहले फॉर्म अप्लाई कर लीजिएगा। एग्जाम जो है नेक्स्ट मंथ है, पंद्रह फरवरी से एडमिट कार्ड आने शुरू हो जाएंगे। तो अभी आप लोगों के पास मौका है तो आप लोग फॉर्म भर लीजिए। चार वैकेंसीज़ के फॉर्म मैंने आप लोगों को बता दिए हैं जो अभी आप भर सकते हैं। बाकी दो हज़ार उन्नीस की भर्ती प्रक्रिया के लिए ग्यारह मार्च से आप लोग के एग्जाम शुरू हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अपडेट के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।